सुप्रीम कोट ने CBI डिरेक्टर आलोक वर्मा को जबरन छुटी पर भेजने के फैसले को रद्द कर दिया है सर्वोच अदालत ने कहा कि कानूं के मुताबिक CBI डिरेक्टर को हटाया या सस्पेंड नहीं किया जा सकता ऐसा कोई फैसला CBI डिरेक्टर को चुनने वाली कमेटी से मंजूरी के बाद ही लिया जा सकता है हाला कि सुप्रीम कोट ने ये भी कहा कि आलोक वर्मा फिलाल कोई बड़ा फैसला नहीं ले सकेंगे आलोक वर्मा का दो साल का कारेकाल 31 जन्वरी को खत्म हो रहा है सुप्रीम कोट के फैसले के बाद केंद्र सरकार ने दलील दी कि आलोक वर्मा को छुर्टी पर धेजे जाने का फैसला केंद्रिय सतर्पता आयोग की सलहा पर लिया गया था ये कानूनी मामला है कि सुप्रीम कोट ने CBI की निश्पक्चता स्वाइतता बनाई है और उसकी विश्वस्नियता बनी रहे इसलिए अकाउंटेमिलेटी का मिकानिजम भी खड़ा किया है इसको राजनीती के चश्मे से नहीं देखना चाहिए